की बड़ी खबर के साथ बालोत्रा से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है जोहाँ पर निर्दलिय प्रत्याशी रविंदर सिंग भाती को जौन से मारने की धमकी मिली है धरने के दौरान रविंदर सिंग भाती समभोद्वित कर रहे थे जौनकारी के मुताबिक इसी दौरान सोशल मीडिया लाइव के दौरान ये धमकी दी गई और धमकी देने वाले का नाम जो है वो दिखाई दिया है रोहित गोदारा लिखा है भाटी को सुधरने की हिदाय देते हुए जान से मारने की धमकी दी गई कि चुनाप परणाम चाहे कुछ भी हो लेकिर रविंदर सिंग भाटी थोड़े दिनों का ही मेमान है अगर समय रहते नहीं सुधरातू रोहित गोदारा का पूरी सर के इस हैंडल से धमकी दी गई है सोशल मीडिया लाइव के दौरान ये धमकी दी गई इससे पहले आपको बता दे कि रविंदर सिंग भाटी धरने को संबोधित कर रहे थे अपने समर्पूं को संबोधित कर रहे थे उनकी का सोशल मीडिया पर ल अगर समय रहते नहीं सुद्रातो तो ये बड़ी जौनकारी इस वक्ती सबसे बड़ी खबर बालोतरा से बड़ी जौनकारी आ रही है दो अलग लग तस्विरें एक तस्विर जो है वो भाटे के संबोतन की तस्विर और दूसरी जो तस्विर वो लाइव के दौरान जो धंकी दे गई उसकी तस्विर है ज्यादर जौनकारी के साथ हमारे सेयोगी प्रेमदान हमरे साथ जुड़ चुके हैं प्रेमदान क्या जौनकारी रविन्दर सिंग भाटी को एक धंकी दी गई है जी कि मैं आपको बताना जाओंगा कि सोसल मेजिया प्लेटफॉन पर यह दंकी लिखी गई है रोहिद गोदान नाम के जो एंडल है फेस्वुक का उसके उपर इसकी दंकी दी गई है क्योंकि रविन्दर सिंग भाटी आज अपने कल जो मद्दान हुआ है उसके उपर आलोता कुछ कार्यकता उपता है उसको लेकर के बाड़ मेर के बालोतरा पुलीस अजिक से कारने के बाद दरने पर बैटे थे उसी मामल को लेकर के जिस दुरान कोई लाईव करता उसी लायव को दोरान यह दंकी आई है हाला कि इस पूरे मामल को पुलीस ने प्रसंग लिया है और जिस हैंल से आई है उसकी आई-पे अड्रस की तलाऑ की जारी ताकि कौन भेक्ती है जिसमें इस तरीके के किर्टिक है क्योंकि बाड़ मेर जैसर में वालोत्रा जो है आपसे भाईचारे के लिए जाना जाता है यहाँ पर चुनावी जो खटास पैदा हुई है उसी को ले करके इस तरीके की चीजे कमेडार है अलागि यह देगा जाना ज़रूरी है कि यहाँ कौन है रोहित गोदारा जिसके दोरा इस तरीके की रविंदे सिख भाटी ने इस पर कोई रियाक्शन दिया है उनकी तरब से कोई शिकायत पलिस को दी गई है कि आज ही जो धर्णा समात हुआ उसमें पलिस प्रिशासन की तरफ से का गया था कि कमाम जो शिकायत आएंगी उस पर पलिस प्रिशासन कारवाई करेगा जी रखिए लगातार अपडेट हम आप से लेते रहेंगे बहराल बहुत शुक्रिया तमाम जो अनकारी के लिए तो लोग सबाद चुनाओं को लेकर के दो चरणा